राजस्थान कोरोना अपडेट। जोधपुर में बुजुर्ग की मौत, चिकित्सक भी हुआ संक्रमित। घर घर सर्वे में लगा डॉक्टर भी हुआ संक्रमित। राज्य में कुल मरीजों की संख्या 430, आज मिले सैंतालीस नए मामले। 6000 से ज्यादा आयुष चिकित्सकों की सेवाएं भी कोरोना के खिलाफ लड़ाई में। राजस्थान में कोरोना वायरस संक्रमित एक बुजुर्ग की गुरुवार को मौत हो गई। अतिरिक्त मुख्य सचिव रोहित कुमार सिंह के अनुसार चौहत्तर साल के इस बुजुर्ग में सर्वे के दौरान लक्षण मिले थे। इनकी दोपहर में मौत हो गई और उनकी संक्रमण रिपोर्ट पॉजिटिव मिली है। जोधपुर में घर घर सर्वे के काम में लगा एक डॉक्टर भी संक्रमित मिला है। अधिकारियों के अनुसार यह डॉक्टर नागौरी गेट इलाके में घर घर सर्वे कर रही टीम में थे। राज्य में कोरोना से संक्रमित व्यक्तियों की संख्या गुरुवार को बढ़कर 430 हो गई। राज्य में सैंतालीस नए मामले सामने आए हैं। नए मामलों की बात की जाए तो 11 जयपुर में, 7 झालावाड़ में, 7 झुंझुनू में, 7 टोंक में व 9 जैसलमेर में सामने आए हैं। ईरान से लाकर जैसलमेर के सैन्य वेलनेस सेंटर में रखे गए 4 और लोग संक्रमित मिले हैं। इस बीच राज्य सरकार ने कोरोना वायरस से उपजे संकट के खिलाफ अपनी लड़ाई में और ताकत झोंकी है। इसके तहत 6000 से अधिक आयुष चिकित्सक और नर्सिंग कर्मी अब इसके लिए काम करेंगे। चिकित्सा मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा ने कहा कि प्रदेश भर में कोरोना वायरस संक्रमण की रोकथाम में लगे स्वास्थ्य कर्मियों की मदद के लिए 6624 आयुष चिकित्सकों और कंपाउंडरों की सेवाएं चिकित्सा विभाग ने अधिग्रहित कर ली है। उन्होंने कहा कि इससे न केवल फील्ड में काम कर रहे चिकित्सकों को मदद मिलेगी और वहीं कोरोना की रोकथाम और अधिक प्रभावी होगी।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।